हेलो गाइज, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं परिवारजनों के साथ स्वस्थ, तंदुरुस्त और मस्त होंगे। गाइज, 21 मई बड़ी update Haryana staff selection commission को लेकर, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की उस बढ़ी हुई डेट को लेकर जिसमें छह हज़ार दो सौ छियानवे कैंडिडेट हो गए थे ओवरेज, लेकिन उनको मिला एक और मौका, बढ़ा दी गई है डेट सीईटी की common entrance test registration date बढ़ा दी गई है एक बार फिर और मिल गया है मौका जो छूट गया था जिनका सीईटी का रजिस्ट्रेशन फॉर्म या एप्लीकेशन। गाइज, पूरी अपडेट जानने के लिए वीडियो कंप्लीट देख लेना। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन की उस घंटी को भी प्रेस कर लेना ताकि आपको एजुकेशन सेक्टर की और हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की यानी HSSC और एसएससी से संबंधित प्रत्येक जानकारी मिलती रहे सही समय पर सटीक विश्लेषण के साथ। तो गाइज, बिना देर लगाए आज की अपडेट को से करवाते हैं आपको रूबरू, जिसके तहत उन कैंडिडेटों को मिली राहत जो हो चुके थे ओवरेज और बढ़ी है डेट दोबारा सीईटी की। गाइज, आपको आपके स्क्रीन पर दिखाई भी दे गई होगी वो अपडेट जिसमें लिखा है हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग यानी HSSC ने कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए यानी सीईटी के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि फिर बढ़ा दी है। पहले आवेदन करने की अंतिम तिथि 20 मई थी, अब आयोग ने सीईटी के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि 31 मई तक बढ़ाने का निर्णय लिया है। गाइज, वहीं शुल्क जमा करवाने की अंतिम तिथि 6 जून होगी। आयोग की तरफ से छह हजार दो सौ छियानवे पदों की भर्ती रद्द की गई थी, जिस कारण युवा ओवरेज हो गए थे। आयोग ने इन युवाओं को आयु में छूट देते हुए सीईटी के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि बढ़ा दी है, जिसे अब और आगे बढ़ाया गया है। वहीं सीएम ने कहा कि सीईटी की परीक्षा जल्द ली जाएगी ताकि युवाओं को मिले रोजगार जल्द से जल्द। तो गाइज, जो भी युवा साथी सीईटी के फार्म भरने में अभी तक रह गए थे, छूट गए थे, तो अब एक मौका और है अपना सीईटी का फार्म भरने का, ताकि ग्रुप सी और ग्रुप डी की हरियाणा की भर्तियों में वो एलिजिबिलिटी टेस्ट क्लियर कर सकें और वो भी उस लाइन में लगें नौकरी पाने की लाइन में। तो गाइज, आज की ये बड़ी अपडेट आपको कैसी लगी? अगर अपडेट लगी अच्छी, बात लगी सच्ची, तो वीडियो को करना दबा के शेयर, चैनल को कर लेना यहीं सब्सक्राइब, बेल आइकन की घंटी कर लेना प्रेस। जल्द मिलेंगे, बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में। तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।